वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करने पर एक राशि दो वर्ष में अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, तीन वर्षों में उनतीस हज़ार छः सौ पैंतीस दशमलव दो रुपये हो जाती है। धनराशि आपको ज्ञात करनी है क्या है। अगर मैं ए टू की बात करें, यहाँ से अमाउंट टू हमें दे के रखा है कितना, अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये। अमाउंट थर्ड ईयर के एंड में कितना है आपका, उनतीस हज़ार छः सौ पैंतीस दशमलव दो रुपये। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जो दूसरे साल का अमाउंट है वो जो दूसरे साल का अमाउंट है वो दूसरे साल के लिए प्रिंसिपल के लिए काम करेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से ब्याज निकालना चाहूँ कि एक साल के अंदर ब्याज हमें कितना मिल रहा है, तो इसमें से हम इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा कितना आपका दो, और ये कितना हो जाएगा दो जीरो है, ठीक है। और ये पाँच में से चार गया आपका कितना बचेगा, एक बचा, तीन में से दो जाएगा एक बचा, ये बचा कितना आपका छः में से दो जाएगा चार और नौ में से आठ जाएगा एक, चौदह सौ ग्यारह, चौदह कितना चौदह सौ ग्यारह पॉइंट दो, चौदह सौ ग्यारह पॉइंट दो है। इसका कितना गुना है ये, एक साल में ब्याज आपको मिला चौदह सौ ग्यारह पॉइंट दो, अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये पर, तो ये इसका कितना गुना है आपका, अगर मैं यहाँ से बट दो से डिवाइड कर दूँ तो लगभग यही वैल्यू आएगी, यानी इसका पचास गुना ज़्यादा है, और पचास गुना ज़्यादा यहाँ पर डबल जीरो है ना, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, बटे में करेंगे तो हो जाएगा कितना पाँच परसेंट। तो रेट आपका निकल कर कितना जाएगा, पाँच परसेंट निकल कर आएगा। समझाता हूँ आपको कैसे पाँच परसेंट आएगा। देखो यहाँ पर कितना दिया रखा है, अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, ठीक है। ये आपका अगर प्रिंसिपल है अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, अगर मैं आर परसेंट यहाँ से निकालूंगा तो जो हमें ब्याज निकल कर देगा, जो हमें ब्याज निकल कर आ रहा है कितना, चौदह सौ ग्यारह पॉइंट दो जीरो, ठीक है। अब ये सौ से ये पॉइंट जीरो जीरो आपका कैंसिल हो जाएगा, और मैं इसको लिख सकता हूँ वैसे इंटू टेन में लिख सकता हूँ। अगर मैं इसको काटूँ तो ये कटेगा कितना दो बार में, दो से ये कटेगा कितना पाँच बार में, तो आर इक्वल्स टू कितना आ गया पाँच परसेंट आ गया। बस समझाने के लिए आपको ये लिखा था। तो रेट हमें निकल कर आ गया कितना पाँच परसेंट, और दो साल के एंड में जो अमाउंट हमें दे रखा है कितना, दो साल के एंड में हमें अमाउंट दे रखा है कितना अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये, हमें प्रिंसिपल पूछा है, तो यहाँ से वैल्यू जो है वो सॉल्व हो गई आपकी। कैसे, देखो पाँच परसेंट है, यानी कि पाँच परसेंट है तो इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना हो जाएगा इक्कीस बटे में बीस हो जाएगा, क्योंकि पाँच परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे में बीस, और दो साल के लिए है तो दो साल का हम स्क्वायर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका चार सौ इकतालीस बटे में चार सौ, और चार सौ इकतालीस की वैल्यू दे रखी है किसने अट्ठाईस हज़ार चार सौ, अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस, तो हमें चार सौ की वैल्यू निकालनी है। अब यहाँ से ऑप्शन पर थोड़ा गौर कर ले तो देखो ये चार सौ इकतालीस जो है ऑप्शन जो है पूरे के पूरे डिजिट में, ठीक है, अब पॉइंट में नहीं दिए गए, इसका मतलब ये जाहिर सी बात है कि चार सौ इकतालीस से ये वैल्यू आपको कट रही होगी।
अगर ये वैल्यू कट रही हो तो अंतिम का जो जो डिजिट आएगा वो फोर होगा। यहाँ पर क्या डिजिट डिजिट आएगा वो नहीं पता, लेकिन अंतिम जो यहाँ डिजिट आएगा वो फोर आएगा। और जब मैं इस फोर को मल्टीप्लाई करूँगा ये चार सौ में तो जो इसका लास्ट दो दो ज़ीरो के बाद जो डिजिट आएगा वो छः आएगी, यानी कि लास्ट का थ्री डिजिट जो होगा वो सिक्स हंड्रेड होगा। और ऑप्शन में एक ही ऑप्शन नंबर बी डी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अदरवाइज़ आप चाहे तो यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं वैसे भी, या फिर आप यूनिट डिजिट से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं जैसे मैंने आपको यहाँ से बताया। तो चार सौ की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पच्चीस हज़ार छः सौ, और यही इस क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा।